नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D animation और 2D animation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा इरेज टूल के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा कि EraserTool का काम होता है किसी भी चीज़ को इरेज करना, लेकिन Animate CC में क्या होता है कि यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है कि आप किस टाइप से किसी भी चीज़ को आप इरेज कर सकते हो, उसका अच्छे तरीके से यूज कर सकते हो। तो चलिए हम देखते हैं किस किस टाइप से आप EraserTool का यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर देखते हैं, मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखाया था ब्रश टूल के बारे में और यहाँ पे उसके बाद है EraserTool. इसका शॉर्टकट कमांड ई होता है। अगर ई प्रेस करते हैं तो EraserTool सेलेक्ट हो जाता है। जब यहाँ पे EraserTool सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे कुछ इसका प्रॉपर्टी दिया हुआ है, इसको हम समझते हैं किस टाइप से यूज किया जाता है। मान लीजिए हमारे पास एक बॉक्स क्रिएट करता हूँ या आपके पास कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है इसके बदले में, तो मैं इस टूल पे जो है EraserTool का यूज करके दिखाऊंगा। मान लीजिए ई प्रेस करते हैं और EraserTool सेलेक्ट हो जाता है। तो जो सबसे पहला ऑप्शन है, अगर इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे क्लिक करते हैं तो ये क्या होगा कि पूरा का पूरा यहाँ से इरेज हो गया एक बार में ही। उसके बाद मान लीजिए हमारे पास ये बॉक्स बना है, उसके बाद हम अगर EraserTool को लेते हैं और यहाँ से क्लिक करते हैं तो देखिए कुछ इस टाइप से ये रिमूव हो रहा है। अगर आप मान लीजिए कंट्रोल जेड करते हैं और इस पर क्लिक करते हैं, देखिए अभी क्या हुआ, ये आउटलाइन बच गया है। और अगर आप पूरे को सेलेक्ट करते हैं फिर इस पर क्लिक करते हैं EraserTool पे, तो क्या होता है कि ये पूरा का पूरा रिमूव हो जाता है। और अगर नॉर्मल बॉक्स क्लिक करके इस पर क्लिक करते हैं तो क्या होगा कि यहाँ पे देखिए ये आउटलाइन बच जाता है। तो इस टाइप से इस टूल का यूज कर सकते हैं। उसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है हम एक बॉक्स क्रिएट करते हैं फिर से, उसके बाद ई प्रेस करते हैं और यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे फिर से ऑप्शन है। जब हम ब्रश टूल में देख रहे थे तो वहाँ पे भी यहाँ पे फाइव तरह का ऑप्शन था, यहाँ पे भी पांच तरह का ऑप्शन है। पहला है erase normal, erase fill, erase line, erase selected fill और इरेज इनसाइड। तो अब क्या है इरेज नॉर्मल, तो अगर मान लीजिए नॉर्मल पे क्लिक करते हैं तो ये तो नॉर्मल जो है इरेज करता है कुछ इस टाइप से, ठीक है। आप जहाँ पे भी इरेज करना चाहते हैं आप इरेज कर सकते हैं। तो चलिए इससे पहले मैं एक थोड़ा सा और मैं दिखा देता हूँ। इसके बाद क्या होता है कि यहाँ पे जब क्लिक करते हैं इरेज टूल सेलेक्ट किए तो यहाँ पे क्या है इसका कुछ पैटर्न दिया हुआ कि आपका जो है इरेजर किस टाइप से करना चाहता है। अभी सर्कल है, अगर आप इस पर क्लिक करते हैं देखिए कुछ इस टाइप से इरेज होगा ये।
उसके बाद यहाँ पे बॉक्स टाइप से देखिए इरेज होगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए रेक्टेंगल है, कुछ इस टाइप से इरेज होगा। तो यहाँ पे जो है सो बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है, आप इसकी मदद से आपको कहाँ पे किस चीज़ शेप का रिक्वायरमेंट है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ से इसको EraserTool जो होता है, ये जो शेप है इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, अभी इतना बड़ा है, आप यहाँ से बड़ा कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं कुछ इस टाइप से। उसके बाद यहाँ पे जूम साइज विथ स्टेज, इसका मतलब दोस्तों क्या होता है, अगर इस पे हटा देते हैं तो ये देखिए ये इतना बड़ा हो गया है, लेकिन अगर स्टेज को छोटा बड़ा करते हैं मान लीजिए तो भी ये इतना ही बड़ा है, अगर बड़ा करते हैं यहाँ से तो भी ये इतना बड़ा सेम साइज रहता है। लेकिन जब इस पर क्लिक करते हैं तो ये स्टेज के अकॉर्डिंग, अगर स्टेज बड़ा करते हैं तो ये पॉइंटर भी आपका बड़ा होता है और स्टेज छोटा करते हैं तो ये पॉइंटर भी छोटा होता है। इसलिए हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखिएगा दोस्तों, इस पर क्लिक करके रखिएगा, जिससे आप स्टेज को बड़ा छोटा करेंगे तो आपका ये पॉइंटर भी बड़ा छोटा होता है। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे जो ऑप्शन है इरेज फील। अगर मान लीजिए इस पे हम एक बॉक्स बनाते हैं और इसका जो है आउटलाइन मैं दे देता हूँ, इस पे क्लिक करते हैं और इसका हम आउटलाइन जो है स्टॉक हम अलग कलर फिल करते हैं, ये कलर हो गया। अगर इसको सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से ई प्रेस करते हैं, टूल में जाते हैं और यहाँ से अगर इरेज फील पे क्लिक करते हैं तो ये क्या करता है, इरेज फील को रिमूव करता है। यहाँ से आप देख सकते हैं ये जो फील था इसको रिमूव कर दिया, लेकिन आउटलाइन हमारा जो है रिमूव नहीं हुआ है। तो ये तो था पहला ऑप्शन कि इरेज फिल कर सकते हैं। उसके बाद इरेज लाइन, इरेज लाइन पे अगर क्लिक करते हैं, मान लीजिए मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ इसी को, अगर इसको आप सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से ई प्रेस करते हैं, टूल्स में जाते हैं और इरेज लाइन, इरेज लाइन पे करेंगे तो ये क्या करेगा, आउटलाइन को ये रिमूव करता है। मान लीजिए हम पूरा रिमूव कर देते हैं, पूरा हमने रिमूव कर दिया, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, सिर्फ आउटलाइन जो था वो रिमूव हो गया। तो ये तो ऑप्शन आ गया इरेज लाइन को। उसके बाद है इरेज सेलेक्टेड फिल। अब इसका मतलब क्या होता है कि आपके पास बहुत सारा ऑप्शन है। मान लीजिए अभी क्या हुआ, ये बहुत सारा यहाँ पे है, आपके पास बहुत सारा एलिमेंट है, आप किसी प्रोजेक्ट पे काम करें तो आप पता है कि आपके पास बहुत सारा एलिमेंट हो सकता है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको अलग-अलग कलर फिल कर देता हूँ इसको।
कुछ इस टाइप से जो है हमने इसको कुछ डिफरेंट टाइप का हमने यहाँ पे भर दिया। और उसके बाद क्या करते हैं, इसके आउटलाइन को हम थोड़ा कम कर देते हैं। तो ये जो है ये क्या काम करता है, ये जो फोर्थ ऑप्शन है यहाँ पे टूल्स में जाते हैं, जो यहाँ पे ऑप्शन है इरेज सेलेक्टेड फील, मतलब अगर अभी नॉर्मल पे क्लिक करते हैं तो ये क्या करता है, सभी को रिमूव करता है, देख सकते हैं सभी को रिमूव कर दिया। लेकिन क्या होता है कि हमें क्या करना है, जो सेलेक्ट करेंगे सिर्फ उसी के फील को रिमूव करता है। मान लीजिए हम इसको सेलेक्ट करते हैं, ये सेलेक्ट हो गया, तो अगर हम ई प्रेस करते हैं और टूल्स में जाते हैं, यहाँ से हम इरेज सेलेक्टेड फील, जो हमारा अभी देखिए ये सेलेक्टेड है, अगर हम कहीं पे भी रिमूव करेंगे, अभी मान लीजिए पूरे हमने रिमूव कर दिया लेकिन कहीं रिमूव नहीं हुआ, सिर्फ देखिए जो सेलेक्टेड था सिर्फ वही रिमूव हुआ। तो इसका काम होता है सिर्फ जो सेलेक्टेड होगा उसको रिमूव करने के लिए। तो चलिए अभी कंट्रोल जेड करते हैं। उसके बाद जो आगे ऑप्शन है, आगे ऑप्शन है इरेज इनसाइड। इनसाइड का मतलब होता है कि इसके अंदर जो होता है उसको रिमूव करता है। मान लीजिए अभी कुछ नहीं सेलेक्ट किए, अब क्या करते हैं, हमें ई प्रेस करते हैं और यहाँ से इरेज इनसाइड लेते हैं। तो अगर हम इस पर रिमूव कर दिए यहाँ से, तो आप देख सकते हैं इसके जो अंदर है वो रिमूव हो गया। आप देख सकते हैं कहीं पे जाएं सिर्फ इनसाइड जो है रिमूव हो जाता है। आप देख सकते हैं, इस पर क्लिक करें, इस पर क्लिक करें, सिर्फ जो है इनसाइड में जो है वो रिमूव होता है। देख सकते हैं ये इनसाइड रिमूव हो गया। तो इस टाइप से यहाँ पे जितने भी ऑप्शन है उसका आप यूज कर सकते। तो दोस्तों इस टाइप से आप EraserTool का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेके आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए थैंक यू।